हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे, स्वस्थ और मस्त होंगे, अपने अपने घर में खुश होंगे दोस्तों। तो दोस्तों देख लीजिए, आज हम आ गए हैं इस साइड में, बकरी लेके आ गए। देख लीजिए बकरियाँ उधर नीचे की साइड चल रही हैं, आपको शायद दिखता होगा। तो हम बकरी चरा रहे हैं दोस्तों। तो बहुत सारे फ्रेंड का मैसेज आया है, मतलब कमेंट, बहुत सारे फ्रेंड हमारे कमेंट किए हैं कि रामू भाई सऊदी अरब बकरियों में और इंडियन बकरियों में क्या अंतर होता है। जी हाँ, अंतर होता है मेरे दोस्तों, बहुत अंतर होता है। तो आप वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा। अगर आप स्किप कर कर के देखेंगे तो वीडियो में आपको समझ में नहीं आएगा हमने क्या बोला क्या बताया। तो आपको वीडियो बिल्कुल स्किप मत करना, पूरी वीडियो देखना ताकि आपके समझ में आ जाए। और हम अच्छा से समझा के बताएंगे कि इंडियन बकरी में क्या फ़र्क होता है और, और सऊदी अरब बकरियों में क्या फ़र्क होता है। तो दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करते रहना मेरे दोस्तों, अपने रामू भाई को सपोर्ट करते रहना। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बताते हैं हम आपको अच्छा से समझा के बताएंगे। सुबह दोस्तों हम छः बजे या साढ़े पाँच बजे जब उठते हैं, पहले दो तीन बच्चा उनको दूध पिलाते हैं। दूध पिलाने के बाद दोस्तों बकरियों, बड़ी जो बकरी है इनको दाना डालना होता है। कितना दाना डालते हैं एक टाइम में दोस्तों सब बताएंगे। तो एक टाइम में सुबह हम दाना डालते हैं पचास पचास किलो का दोस्तों। जौ होता है, जौ बोलते हैं और यहाँ पे स्वार बोलते हैं। तो दोस्तों दो गोनी दो कीस हम डालते हैं सुबह। इसके बाद दोस्तों बकरी चराने चले जाते हैं, वहाँ से आते हैं बकरी चरा के, फिर दो किस डालते हैं, मतलब चार किस पर डे इनको डालना होता है इतना दाना के लिए। और दोस्तों नौ महीने के अंदर अंदर इन्हें तीन बार इंजेक्शन दिया जाता है। इंजेक्शन क्यों दिया जाता है? ताकि इनको अगर थोड़ा हल्का फुल्का अगर थकावट बीमारी आने का शंका है तो वो चीज़ मिट जाता है, ठीक हो जाता है। और दोस्तों और बहुत सारी बातें हैं सऊदी अरब के बकरियों में यही फ़र्क होता है दोस्तों कि इनका सेवा बहुत हार्ड होता है। इनका सेवा बहुत हार्ड होता है, इतना हार्ड होता है कि कई अपने इंडिया के बकरियों में देख लीजिए, लोग सुबह चराने के लिए छोड़ देते हैं, शाम को उनको दाना भी नहीं देते हैं, दाना भी नहीं देते हैं। और अगर बीमार हो जाए तो उनको एक बार दवा दे देते हैं, दोबारा दवा ही नहीं देते होंगे शायद। तो इसके वजह से उनका शरीर मजबूत नहीं होता है। अब बकरियों को दाना खिलाए खिलाने से बहुत फ़ायदा होता है, बच्चे तंदुरुस्त होते हैं दोस्तों, एकदम मोटे मोटे बच्चे होते हैं। और क्या बोलते हैं इनको, एक नमक आता है, वो नमक शायद रूम पे रखा है, वो नमक भी इनको दिया जाता है। वो अलग नमक होता है, पैकेट में आता है। तो ये हम लोग के खाने वाला नमक नहीं है, वो बकरियों के लिए नमक आता है दोस्तों। अगर बोला जाए तो काला नमक, काला नमक हम लोग बोलते हैं, तो काला नमक इनको खिलाया जाता है। जब इनका बच्चा देने का दो महीना या तीन महीना का टाइम आ जाएगा तो इनको काला नमक दिया जाता है खाने के लिए। दोस्तों इनको साल में तीन चार बार दवा डाल के इनको नहलाया जाता है, ताकि इनका शरीर के अंदर जो कीड़े मकोड़े हो जाते हैं वो मर जाते हैं। और दूसरा काम दोस्तों इनको, दूसरा काम दोस्तों इनका रूम आपने देखा ही होगा, रोज़ क्लीन मतलब साफ़ सफाई करना होता है। साफ़ सफाई करना होता है ताकि साफ़ सफाई नहीं रहेगा तो इन गंदगी से बीमार हो जाएंगे। तो इनका रूम आपने तो देखा होगा, नहीं देखा है तो किसी दिन हम वीडियो बना देंगे दोस्तों, तो आप लोग देख लेना कि साफ़ सफाई कैसे हम लोग रूम का करते हैं, तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों सऊदी के बारे में जितना जानकारी था मैंने दे दिया है। अगर आप इंडिया की जानकारी लेना चाहते हैं कि इंडिया के बकरियों में कैसा होता है दोस्तों, मेन चीज़ यही करना होता है। जैसे यहाँ पे हम लोग करते हैं यही चीज़ आप भी करोगे तो आपकी बकरियाँ सुरक्षित रहेंगी और बच्चे तंदुरुस्त होंगे और मतलब बीमार नहीं होती हैं ज़्यादा करके, अच्छी रहती हैं। और जिस रूम में बकरी रहती है उनको एकदम साफ़ सुथरा उनका रूम रखना चाहिए, गंदगी नहीं रखना चाहिए। गंदगी रखने से बकरियाँ बीमार हो जाती हैं दोस्तों। तो दोस्तों जो जितना जानकारी मुझे मिला उतना बताया है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए दोस्तों। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक जय हिंद जय भारत वंदे मातरम। खुश रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो मेरे दोस्तों। ऐसे रामू भाई को अपने सपोर्ट करते रहना।